नमस्कार, मैं गौरी, आप सभी का स्वागत है। देख रहे हैं आप Aaj Ki Khabar. आज पीएम मोदी ने अपने एक्स अकाउंट पर कुछ तस्वीरें शेयर की जहां वो नन्ही से गाय के बच्चे को खिलाते दिखे। साथ ही पीएम ने कैप्शन में लिखा, लोक कल्याण मार्ग पर प्रधानमंत्री आवास परिवार में एक नए सदस्य का शुभागमन हुआ है। प्रधानमंत्री आवास में प्रिय गौमाता ने एक नव वत्सा को जन्म दिया है, जिसके मस्तक पर ज्योति का चिन्ह है, इसलिए मैंने इसका नाम दीप ज्योति रखा है। बता दें, ये पहली बार नहीं है कि जब पीएम ने गौ सेवा की तस्वीरें शेयर की हों। इससे पहले भी पीएम मोदी गौ सेवा की तस्वीरें शेयर कर चुके हैं, लेकिन इन तस्वीरों में जो आम बात नहीं है वो है गाय का बच्चा, जिस बच्चे के साथ वो दिखे। दरअसल ये कोई आम गाय का बच्चा नहीं है, बल्कि पुंगनूर गाय का बच्चा है। दरअसल पुंगनूर गाय आम गाय से दिखने में छोटी होती हैं। ये गाय दुनिया की सबसे छोटी गाय होती है। पुंगनूर गाय का मूल स्थान दक्षिण भारत है। ये आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले में मिलती है। पुंगनूर गाय की खासियत के बारे में बात करें तो इस गाय का दूध आठ प्रतिशत फैट के साथ औषधीय गुणों से भी भरपूर होता है, जबकि सामान्य गाय के दूध में तीन से लेकर तीन दशमलव पाँच प्रतिशत तक ही फैट होता है। अब बात करते हैं पुंगनूर गाय की हाइट की, तो बता दें पुंगनूर गाय आमतौर पर ऊंचाई में दो से पाँच फीट की होती है। वहीं इन गाय का इतिहास भी काफी पुराना है। रिपोर्ट्स के मुताबिक भारतीय नस्ल की पुंगनूर गाय एक प्राचीन नस्ल है जिसे ऋषि मुनि पालते थे। कहते हैं त्रेता युग में ये गाय मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के गुरु वशिष्ठ के पास थी। पुंगनूर गायों को लेकर आज भी आस्था इतनी ज्यादा है कि तिरुमला तिरुपति देवस्थानम में दो सौ पुंगनूर गायें पाली जाती हैं। पुंगनूर गाय के दूध से जो घी निकलता है उससे भगवान वेंकटेश्वर का भोग यानी कि प्रसिद्ध लड्डू तैयार होता है। साथ ही इनकी खासियत के बारे में बात कर लें तो पुंगनूर गाय की देखभाल आसानी से हो जाती है। ये गाय ज्यादा चारा नहीं खाती और इनका दूध सेहत के लिए अच्छा होता है। ये गाय एक दिन में पाँच किलो तक चारा खाती हैं और तीन से पाँच किलो तक दूध देती हैं। ये दूध अधिकतम एक हजार रुपए लीटर तक बिकता है और इससे बने घी का दाम दस हजार से पचास हजार रुपए किलो तक है। अब बात करें पुंगनूर गाय की कीमत के बारे में तो पुंगनूर गाय एक लाख रुपए से लेकर पच्चीस लाख रुपए तक की कीमत पर मिल जाती है। पुंगनूर गाय की आयु जितनी कम होगी उसकी कीमत उतनी ही ज्यादा होगी। पिछले कुछ साल से पुंगनूर नस्ल के संरक्षण पर भी काम हो रहा है। ये देश के सबसे कम संख्या वाली गौवंश नस्लों में से तीसरे नंबर पर है। आईवीएफ तकनीक से आंध्र प्रदेश सरकार इसकी आबादी बढ़ाने की दिशा में काम भी कर रही है। पशुधन गणना दो हज़ार तेरह के मुताबिक आंध्र के पुंगनूर गायों की संख्या सिर्फ दो हज़ार सात सौ बहत्तर थी। दो हज़ार उन्नीस में की गई पशुधन गणना की माने तो पुंगनूर गौवंश की संख्या तेरह हजार दो सौ पिछहत्तर तक पहुंच गई थी। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए आप Aaj Ki Khabar.